मैं मेरी भाई की मौत का उस यक्षिणी से बदला लूंगा, बदला। <laughs> तुम्हारी सोच बहुत ऊंची है बच्चे। तुम यक्षिणी से बदला लोगे? जरा मुझे भी बताओ कैसे, वो भी अकेले अकेले। हाँ, मैं बदला लूंगा। मेरे भाई का जो अधूरा काम था वो मैं पूरा करूंगा। मेरा भाई यक्षिणी के ऊपर पूरी कहानी लिखना चाहता था और वो कहानी मैं लिखूंगा अब। अच्छा, और अगर इस कहानी को लिखने से पहले उस यक्षिणी ने तुम्हें मार दिया तो? मैं यही तो चाहता हूँ बाबा कि वो यक्षिणी मेरे सामने आए, और जिस दिन वो यक्षिणी मेरे सामने आई उस दिन मैं उसका इतिहास मिटा दूंगा। <laughs> मुझे तुम्हारी बात पर बहुत हंसी आ रही है। <laughs> जो काम बड़े-बड़े तांत्रिक और बड़े-बड़े ज्ञानी नहीं कर पाए वो काम अब तुम करोगे। ऐसा क्या है तुम्हारे पास जिसकी वजह से तुम ये सब कह रहे हो? मेरे पास आत्मविश्वास है और मैं एक पैरानॉर्मल एक्सपर्ट हूँ, तो उसी की वजह से थोड़ी बहुत शक्तियाँ मुझ में भी है। ओह, अब तुम इस तुच्छ शक्तियों के साथ उस शक्तिशाली यक्षिणी का सामना करोगे। देखो नादान बालक, तुम अपने भाई के प्यार में और बदले की आग में भावुक हो चुके हो, लेकिन सच्चाई यह है कि जिस दिन वो यक्षिणी तुम्हारे सामने आ जाएगी और तब पलक झपकते ही वो तुम्हें खत्म कर देगी। यक्षिणी को रोकने का सामर्थ्य किसी में भी नहीं है, उसको कभी भी नहीं मारा जा सकता। वो अमर है। और सदियों पहले ये यक्षिणी भी एक अच्छी औरत थी, लेकिन अब वो एक बहुत ही ज़्यादा बुरी डायन बन चुकी है और इसकी भी एक वजह है। लेकिन इसकी वजह क्या है? वो कोई एक श्राप है जो उस यक्षिणी को मिला था। कैसा श्राप? वो तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैं जल्द ही पता करूंगा और तुम्हें बता दूंगा। तो फिर बाबा, क्या उस यक्षिणी को कभी भी नहीं मारा जा सकता? और वो ऐसे ही मासूम लोगों के साथ संभोग करके उनको मारती रहेगी? आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा बाबा? <laughs> तेरा ये सवाल गलत है बच्चे। यक्षिणी अच्छे लोगों को कभी भी नहीं मारती, वो उन्हीं लोगों को मारती है जिन्होंने जिंदगी में पाप किया हो। तो बाबा इसका मतलब मेरा भाई? तुम्हारा भाई भी पापी था, इसलिए वो यक्षिणी के हाथों मरकर नरक चला गया। लेकिन मेरे भाई ने ऐसा क्या पाप किया था बाबा? वो तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैं जहाँ तक जानता हूँ तो यक्षिणी सिर्फ पापी लोगों को ही मारती है, और अगर यक्षिणी ने तुम्हारे भाई को मारा होगा तो तुम्हारे भाई ने भी जिंदगी में जरूर पाप किया होगा। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन बाबा हम उस यक्षिणी का अब क्या कर सकते हैं? हम ऐसे तो लोगों को मरने के लिए नहीं छोड़ सकते ना, उसका कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा बाबा। हाँ मुझे पता है बालक, मेरे पास एक रास्ता है जिससे हम सब लोगों की जान बचा सकते हैं। जल्दी बताइए बाबा, वो कौन सा रास्ता है? हम यक्षिणी को कैद करेंगे और हम उस यक्षिणी का खौफ हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। <laughs> लेकिन कैसे? इस काम के लिए मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। बोलो, करोगे ना मेरी मदद? हाँ बाबा, मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ। बताइए मुझे क्या करना है? अनिकेत की ये बातें सुनकर वो तांत्रिक बाबा उसको अपना प्लान बताने लगे। कुछ ही देर बाद उस तांत्रिक बाबा ने अनिकेत को अपना प्लान पूरा समझा दिया और प्लान समझने के बाद अनिकेत ने कहा, बाबा आपका प्लान बहुत ही अच्छा है, लेकिन इसमें मेरी जान को खतरा हो सकता है और मेरे बाद मेरी माँ का क्या होगा? वो अकेली पड़ जाएगी, क्योंकि मेरे पापा तो पहले ही गुजर गए थे और अब मेरे भाई को उस यक्षिणी ने मार दिया, और अब अगर मुझे कुछ हुआ तो मेरी माँ जी नहीं पाएगी। भले ही वो मेरी सौतेली माँ है, लेकिन वो मुझसे बहुत प्यार करती है। बचपन से उन्होंने मेरी देखभाल की है। अनिकेत, ये वक्त भावनाओं में बहने का नहीं है। तुम बस खुद पर विश्वास रखो, तुम ये कर सकते हो।
उस यक्षिणी की खूबसूरती से बचने के लिए मैं तुम्हें एक सुरक्षा कवच दूंगा, ऐसा अनदेखा कवच जो तुम्हारे शरीर के अंदर होगा, और उस कवच की वजह से तुम यक्षिणी के सामने टिक पाओगे। लेकिन याद रखना, वहां जाने के बाद तुम्हें जरा सी भी कमजोरी महसूस हुई तो तुरंत वहां से भाग जाना। ठीक है बाबा, मैं तैयार हूँ। जाओ बच्चे, आज रात आराम करो, क्योंकि ये काम हमें कल रात ही करना पड़ेगा। <laughs> यक्षिणी, तुम्हें लोगों के साथ सेक्स करने के बाद उन्हें मारने में बहुत मज़ा आता होगा ना? अब हम तुम्हारा खेल हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। <laughs> अब इस यक्षिणी की किताब हमेशा हमेशा के लिए बंद होगी और उसके बाद वो किसी का भी शिकार नहीं कर सकते। <laughs>